हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ चंदम और आप देख रहे हैं हैं यूटूब चैनल आए इस वीडियो में हम आपको डिजी मेल को आपन करके बता रहे हैं सबसे पहले अपने डिजिटल सिवा पॉर्टल पर लोग इन हो जाए कि जब अप डिजिटल सिवा पॉर्टल पर लोग इन हो जाते हैं तब वहां पर एक मैसेज तो होता है डिजी मेल के नाम से वहां पर आपको नया वाला डिजी मेल ईडी और पासव Tibet दिया होता है उस इडी और पासव fiber को को पी करके आप डिजी मेल को आपिन कर सकते हैं का side पर जाए, जब आपका dgmail side खुल जाए, तब उहाँ user name में यहाँ से dgmail id copy करें और उसका username में उसे paste कर दें, paste करने करने के बाद उसके end में add the rate dgmail.in टाइप कर दें, टाइप करने के बाद अपना password को वहाँ से copy करें, password बदल चुका है, पहले जो password था, वो password यहाँ से बदल दिया गया है, अब अपना password यहाँ paste कर दें, paste करने के बाद, sign in करने के बाद यह नहीं खुलता है, और उपर में एक message होता है, कि caps lock को on नहीं करना है, मतलब small letter में ही type करना है, पुना हम यहाँ से देखते हैं कि password type क्या है, पासवर्ड को पुना वहाँ से देख के और यहाँ type करें, ध्यान रखे, कॉपी करके paste नहीं करें, उसे यहाँ type करें, type करने के बाद पुना sign in पर click करें, पुना यह नहीं open हुआ और एक message सो कर दिया, एक बार और try करते हैं इसे हम open करने के लिए, पुना इसे delete करके, पुना password type करें, पुना टाइप करने के बाद, जब हम sign in पर click करते हैं, तो यह open हो जाता है, और यहाँ, पुना password change करने के लिए बताया जा रहा है, तो यहाँ हम अपना पुना पासवर्ड डालेंगे, पुना पासवर्ड का मतलब, यहाँ जो अभी दिया गया है, यही password type करना है, यानि कि पहले वाला password type नहीं है करना, पासवर्ड टाइप करने के बाद, नया password टाइप करना होगा, उसके बाद confirm password टाइप करना होगा, उसके बाद sign in करने से मेरा password चेंज हो जाएगा, तो password के विशे में हम आप लोग को एक सुझाव देना चाहेंगे, कि digital siva portal पर आप जो भी password यूज करें, ध्यान रहें, वो सरा password एक ही होना चाहिए, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आपको password याद रखने में परिशाने नहीं होगी, क्योंकि digital siva पर बहुत सारे password की आरशकता ह होती है, और उतना password को याद रखना सायद संभव नहीं है, अब यहां हम अपना पुर्णा वाला password टाइप करके, उना ऐसे हम copy कर लेते हैं, और यहां आके टाइप कर देते हैं, टाइप करने के बाद नया password टाइप करेंगे, समय लग रहा है, नया password टाइप करने के लिए confirm password टाइप करेंगे, और उसके बाद sign in button पर click करेंगे, sign in button पर click करने के साथ process हमरा start हो जाता है, मतलब इस बार यह खुल ही जाएगा, लोडिंग इस्टार्ट हो चुका है, नेट का इस्पिट शुलो होने के वज़ा से इसे में समय लग रहा है, यह लुष खोींग, ऑ मतली बाद से लज़। है, कि एप शुलो हुआ भवर उन् से पेता है, मतल Ihnen बचब से बादार्ट है, बहुआ है, वह हमको चक्ट छहुआ पैसुर हो जऑल जा है, रह रहा क्यार्ट बचलो हूए थे पाशनार्स, टृ़ल बच्छ, अभी तक यह लोडिंग में ही है आप चाहिए तो वीडियो को शिप करके देख सकते हैं और यहाँ अपडेट पासवर्ट पर क्लिक कर देंगे और यह खुल चुका है अब यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ कोई भी मेसेज सो नहीं हो रहा है सरा डाटा गैब हो चुका है यह ऐसा इसलिए है हुआ क्योंकि CSE ने एक गलत मेसेज हमारे डिजी मेल पर भेज चुका था जी एस्टी वन को लेके जिसको हटाने के लिए उसको डिजी मेल को बन करना परा और सरा मेसेज को हटाना परा अब सरा हम बॉक्स को चेक करके देखते हैं तो यहां पर कोई भी मेसेज सो नहीं होता है हम इन बॉक्स, सेंड बॉक्स, ड्राफ, जंग सरा फाइल को चेक कर चुके हैं प्रन्तु कहीं पर कोई मेसेज सो नहीं हो रहा है फ्रेंस वीडियो पसंद आया तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाईएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद इसी परकार की विभीन परकार की जनकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल के आइकोन को प्रेस करें धन्यवाद फ्रेंस करें परकार की जनकारी